खड़गे का यहाँ पे मैं आप आरवी की जनता की ओर से स्वागत करता हूँ। हमारे विधान सभा के विरोधी पक्ष नेता विजय जी वडेट्टीवार साहब यहाँ पे पधार चुके हैं, मैं उनका भी आरवी विधानसभा क्षेत्र की जनता की तरफ से स्वागत करता हूँ। और हमारे लोकप्रिय आमदार, हमारे लोकप्रिय उम्मीदवार, भारतीय राष्ट्रीय Congress के आरवी विधानसभा क्षेत्र के प्रत्याशी माननीय अमर बाबू काड़े साहब का भी यहाँ पे आगमन हो चुका है। मैं वैसे ही महाराष्ट्र प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष आदरणीय बाला साहब जी थोरात साहब का भी यहाँ पे आगमन हो चुका है, मैं उन सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, कुछ ही क्षणों में आज की सभा की शुरुआत होने जा रही है। श्री अमर काड़े जी से अनुरोध करूंगा कि वो हार, पुष्पगुच्छ और चरखा देकर के श्री राहुल जी गांधी का स्वागत करें। वैसे ही Congress के महाराष्ट्र के पर्यवेक्षक माननीय श्री राहुल जी के स्वागत के बाद महाराष्ट्र प्रदेश के Congress के पर्यवेक्षक श्री मल्लिकार्जुन जी खड़गे का हार और बुके देकर के माननीय अमर बाबू काड़े स्वागत करेंगे। माननीय मल्लिकार्जुन जी खड़गे साहब का अमर बाबू स्वागत कर रहे हैं। वैसे ही महाराष्ट्र प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष आदरणीय बाला साहब, इनका हार, राजस्थान के मिनिस्टर है, उनका हार और पुष्प गुच्छ देके अमर बाबू स्वागत करेंगे। और विधानसभा में विरोधी पक्ष नेता, जनता का जनसैलाब पूरा उभर रहा है।
काल परवा महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्याला पैलवान आहे. अरे बाबा, महाराष्ट्राला पूर्ण तेल लावून टाकलाय आणि उरला सुरला आपल्या अंगाला लावून टाकलाय. जरा तेल लावून येण्यापेक्षा बिना तेल लावून या. महाराष्ट्राच्या ही सर्व जनता तुम्हाला धुळीत सारल्याशिवाय राहणार नाही, हेही लक्षात आपण घ्या. पण तेल कोण लावून येतो? ज्याच्यानं लढाई, ज्याच्यानं कुस्ती जिंकणं होत नाही, निसटून जाण्यासाठी म्हणून तेल लावून येतो. पण हे मात्र माझे सर्व महाराष्ट्राला तेल लावून, काय यांची भाषा! संपूर्ण सर्व महाराष्ट्राला अधोगतीकडे नेणार आहे सरकार.
अरे पाप कुठे हरामखोरांनो, 14,000 शेतकऱ्यांच्या आत्महत्या झाल्या तरी तुमच्या डोळ्यामध्ये पाणी येत नाही. महाराष्ट्रातल्या शेतकऱ्यांचा शाप लागेल आणि हे सरकार भस्मसात झाल्याशिवाय राहणार नाही. एवढं पाप आणि बेमानी या सरकारने केलेली आहे. काय फसवताय शेतकऱ्यांना? कर्ज, घर गेली, शेती गेली, सर्व उद्ध्वस्त झालं, पण त्यांच्या मागणीकडे एक रुपयाची इन्व्हेस्टमेंट महाराष्ट्रात येत नाही. महाराष्ट्रामध्ये 52% MIDC ओस पडल्या, कारखाने ओस पडलेत, कारखान्यामध्ये कामगारांची कपात केली जात आहे. महागाईने उच्चांक गाठलाय. 2च मिनिटात सांगतो, 60 वर्ष Congress ने क्या किया? एकच नारा, Congress ने 60 साल क्या किया? अच्छा है, मोदी साहब आ गए, गांव में बस आने लगी। मोदी साहब आ गए, ट्रेन चलने लगी। मोदी साहब आ गए, विमान उड़ने लगा। मोदी साहब आ गए, हॉस्पिटल बन गए। मोदी साहब आ गए, स्कूल बन गए। मोदी साहब आ गए, हमारी आंगनवाड़ी बन गई। मोदी साहब नहीं थे तो किसी के बदन पे कपड़े भी नहीं थे। अच्छा हुआ मोदी साहब आ गए, सब कुछ हो गया। अरे कुछ तो शर्म करो। 60 साल में इस देश को खड़ा किया था पसीने से, मेहनत से। आज किस जगह पर महाराष्ट्र और देश को आपने खड़ा किया है। क्या बढ़ रही बेरोजगारी? सर, यहां पे एक लाइट स्टील है, कम से कम वहां पे 10,000 लोग काम करते थे। उस लाइट स्टील में 24 घंटा लाइट स्टील का पहिया घूमता था। आज वहां पे 50% कामगारों को निकाला गया। 8 घंटा भी वो मिल नहीं चलती। इस विदर्भ के सारे इंडस्ट्री धड़ल्ले से बंद पड़ रहे, फिर भी कहते हैं हमने रोजगार दिया। वो हमारे उद्धव जी ने कल का दशहरा होता है, दशहरे के मेलावे में कहा था उद्धव जी ठाकरे ने, बोले हम सरकार में आने के बाद किसानों का 7-12 कोरा करेंगे। 5 साल का झोपला होता काय? सत्तेची मजा खात होते। चोर चोर मावस भाऊ दोघे मिळून माल खाऊ म्हणून महाराष्ट्राला ओरबडत होते आणि शेतकऱ्याच्या नशिबी दुर्दैव आणलं. त्यावेळेस 7-12 कोरा करायची हिंमत यांची नव्हती. आता सगळं गेल्यावर 7-12 कोरा करायची गोष्ट करताय.
शेतकऱ्याला फसवत आहे. अरे माझ्या भगिनी त्या आहेत. अब की बार मोदी सरकार महंगाई पे करेंगे वार म्हणे ना. 22 रुपयाची साखर 40 रुपयावर गेली. 65 रुपयाचं तेल होतं Congress च्या काळात, 90 रुपयावर झाला. द्या ना फोडणी आता मोदीला आणि फडणवीसाला द्या. जिरं टाकू नका, फडणवीसांना टाका, मोदींना टाका आणि द्या तडका. 210 रुपयाला सिमेंटची बॅग मिळत होती, 325 रुपये झाली. 2700 रुपयाला लोखंड मिळत होता, 4900 रुपये झाला. काय स्वस्त झालं. आणि 5 वर्षात या मोदी साहेबांच्या सरकारने आणि फडणवीसांनी 2-4 सिमेंटचे रस्ते बांधण्याच्या पलीकडं राहुल जी आप घबराना नहीं, हिंदुस्तान आपके पीछे है और हिंदुस्तान आपके पीछे रहेगा. अब आप सब महाराष्ट्र में सत्ता बदलने के लिए पूरी कोशिश करिए. राहुल जी को मजबूती से खड़ा करने के लिए, राहुल जी का हाथ मजबूत करने के लिए आप उनको मदद कीजिए. यही के साथ मैं मेरे शब्दों को विराम देता हूं. धन्यवाद. जय हिंद, जय गुरुदेव.
Congress मुक्त भारत की जो बात करते हैं, मैं उन्हें बता देना चाहता हूं कि Congress जो है, Congress एक विचार है जिसका इतिहास त्याग और बलिदान है, देश की एकता और अखंडता और समृद्धि जिसका वर्तमान है और देश की खुशहाली जिसका भविष्य है। इसलिए मुझे पता है कि Congress मुक्त हिंदुस्तान कभी ना हो सकता, भले बीजेपी पूर्णतः Congress युक्त हो जाएंगी। मैं महाराष्ट्र प्रदेश Congress के अध्यक्ष आदरणीय बाला साहब थोरात साहब को यहां बुलाना चाहता हूं कि वो अपने दो शब्दों से आपको ये।
21 ऑक्टोबर रोजी होत असलेल्या विधानसभेच्या निवडणुकीमध्ये भारतीय राष्ट्रीय Congress, Rashtrawadi Congress, People's Republican Party of India, शेतकरी कामगार पक्ष, स्वाभिमानी शेतकरी संघटना आणि मित्र पक्षांचे अधिकृत उमेदवार यांच्या प्रचारासाठी उपस्थित असलेले आपल्या सर्वांचे नेते, देशाचे नेते आदरणीय राहुलजी गांधी, आपले प्रभारी आदरणीय मल्लिकार्जुन खरगे साहेब, ज्यांनी अत्यंत जोरदार भाषण केलं, असे आपले विरोधी पक्षनेते विजयजी वडेट्टीवार, आपल्या भगिनी श्रीमती चारुलताताई टोकस, महिला काँग्रेसचे अध्यक्ष, इथे उपस्थित असलेले आपल्याला मदतीकरता राजस्थानमधून आलेले सन्माननीय मंत्री महोदय जैनजी, आपले आमदार आणि आपले लोकप्रिय उमेदवार माननीय अमरजी काळे, त्याचप्रमाणे वर्ध्याचे भावी आमदार आणि उमेदवार शेखरजी शेंडे, आपले जिल्हा काँग्रेसचे अध्यक्ष, महिला काँग्रेसचे अध्यक्ष, युवक काँग्रेसचे अध्यक्ष, सेवा दलाचे आणि सर्व एनयूसीआयचे सर्व अध्यक्ष आणि पदाधिकारी, उपस्थित बंधू आणि भगिनी, आर्वीला ही सभा होते आहे. आदरणीय राहुलजी आपल्याकडे आलेले आहेत. सभा अजूनही भरते आहे आणि हजारोच्या संख्येनं अजूनही लोक येत आहेत, मोठ्या संख्येनं लोक येत आहेत. आता सभा ही झाली, लाखाची झाली, अजून हजारो लोक येत आहेत आणि या सभेला मिळत आहेत. आणि तुमचा सभा, तुमचा उत्साह पाहिल्यानंतर मला आमच्या सगळ्यांच्या लक्षात येत आहे की अमर बाबू प्रचंड मताधिक्यानं विजयी होणार ही खात्री आम्हा सगळ्यांना झालेली आहे. प्रचंड मताधिक्यानं. खरं जे अमर बाबू हे व्यक्तिमत्व एक तरुण तडफदार आमदार, मनापासून काम करणारा आमदार, तुमच्या आमच्यामध्ये लोकांमध्ये सर्वसामान्य माणसामध्ये गरिबामध्ये सतत वावरणारा, तुमचे प्रश्न समजून घेणारा, तुमच्या प्रश्नाला उत्तर शोधणारा, तुमच्या आमच्यातला जमिनीवर बसून तुमच्या बरोबर जेवण करणारा असा आमदार म्हणजे कोण तर अमर बाबू आहेत हे आपल्या सगळ्यांना माहिती आहे. त्यांच्यामध्ये मी एक आदर्श आमदार पाहिलेला आहे. आमदार कसा असावा, लोकांचे प्रश्न कसे सोडवावेत, असं जर उदाहरण महाराष्ट्रातल्या आमदारांना द्यायचं ठरलं, शिक्षण द्यायचं ठरलं तर अमरबाबू काळे यांचंच उदाहरण आपल्या सगळ्यांना द्यावं लागेल. त्यांच्या वडिलांपासूनची परंपरा अत्यंत सत्शील, अत्यंत पारदर्शक, अत्यंत मनापासून काम करणारी त्यांची परंपरा ती अत्यंत सक्षमपणे पुढे चालवत आहेत. मला आठवतं इथल्या प्रकल्पग्रस्तांकरता तर आंदोलन त्यांनी अनेक वेळा केलेत, गोरगरिबाच्या प्रश्नाकरता आंदोलन केले. पण मुद्दाम आपल्याला सांगेल की मागील 5 वर्षामध्ये ज्या ज्या वेळेस नागपूरला मोर्चे निघाले, जनसंघर्ष यात्रा निघाल्या, या सरकारशी संघर्ष करण्याची वेळ आली तर सगळ्यात पुढे असणारं अमरबाबू आपण सगळ्यांनी पाहिलेले आहेत. पण या पलीकडे जाऊन सुद्धा तुम्हाला सांगतो, विधानसभेमध्ये शेतकऱ्याच्या आत्महत्येचा प्रश्न ज्या ज्या वेळेस निघाला, शेतकऱ्याच्या मदतीचा प्रश्न निघाला, शेतकऱ्याच्या अडचणीचा प्रश्न निघाला, त्यावेळेस अमरबाबूंनी घेतलेलं त्यांचं स्वरूप आज शांत दिसणारे अमरबाबू त्यावेळेस एवढे पेटलेले असतात, एवढे रागवलेले असतात की 2 वेळेस विधानसभेमध्ये सस्पेंड ते झाले, त्यांना निलंबित करण्यात आलं, हे तुम्हाला सुद्धा माहिती आहे. तुमच्या प्रश्नाकरता निलंबित होणारा आमदार म्हणजे कोण तर अमरबाबू काळे हे उदाहरण आहे.
काही करण्याची तयारी आहे, फक्त माझ्या जनतेचे प्रश्न सुटले पाहिजे, असा हा आमदार आहे. आपण पाहतोय की या 5 वर्षाच्या कालखंडामध्ये शेतकऱ्याचे काय हाल झाले वेगळं सांगण्याची आवश्यकता नाही. हजारों आत्महत्या झाल्या, या शेतकऱ्याचे प्रश्न सोडवले गेले नाही. कर्जमुक्ती सरसगट कर्जमाफी करतो म्हणजे सरसगट शब्द वापरला आणि नंतर मात्र अटींची माळ त्याला घातली आणि कोणाचीच कर्जमाफी नाही. 35,000 कोटी रुपये खर्च करणार म्हटले, 12-15 हजाराच्या वर गेले नाही आणि अजूनही म्हणता कर्जमाफी चालू आहे. हे पाहिलं आपण, विमा तुम्हाला मिळाला नाही, विमा खाजगी कंपन्यांना चालवायला दिला, खाजगी कंपन्या प्रचंड नफ्यात गेल्या. नुसत्या महाराष्ट्रामध्ये खाजगी कंपन्यांना 1100 कोटी रुपयाचा नफा हे शेतकऱ्याच्या पीक विम्यामध्ये झालेला आहे. ही वस्तुस्थिती आहे. शेतकऱ्याला पैसे मिळालेले नाही, शेतकऱ्याला नुकसान भरपाई नाही, शेतकऱ्याच्या अडचणीच्या मध्ये पाठीशी उभं राहण्याची ताकद त्यांची नाही. असं हे सरकार आहे, फसवं सरकार आहे. खरं म्हणजे देवेंद्र फडणवीस यांचं सरकार, याचं हे जे नाटक आहे त्यांचं 5 वर्षाचं, याला नाव द्यायचं ठरलं तर अशी ही बनवा बनवी हे नाटकाचं नाव यांच्या सरकारला दिलं पाहिजे, ही वस्तुस्थिती आहे. आणि म्हणून या अशा प्रकारचं सरकार आपल्याला घालवायचंय. 2.25 लाख कोटीचं कर्ज होतं 1960 साली संयुक्त महाराष्ट्र झाल्यानंतर आतापर्यंत 2.25 लाख कोटीचं कर्ज होतं, आता 5 लाख कोटीपर्यंत नेऊन ठेवलं. 3 लाख कोटी रुपये ज्यादा खर्च तुम्ही केले, ते गेले कुठं, हा प्रश्न आमचा सगळ्यांचा आहे. भ्रष्टाचाराच्या बाबतीत पाहिलं, अनेक मंत्र्यांचा भ्रष्टाचार आपण पाहतो. हे सरकार भ्रष्टाचारी आहे, सर्वसामान्य माणसाला न्याय दिला नाही. अशा प्रकारचं हे सरकार आपल्या सर्वांना घालून टाकायचंय आणि पुन्हा एकदा Congress, राष्ट्रवादी Congress आणि मित्र पक्षांचा मुख्यमंत्री हे झाले पाहिजे महाराष्ट्राचे. याकरता आपल्याला 21 तारखेला मतदान करायचंय. आपण सगळ्यांनी प्रचंड मतदान आपलं झालं पाहिजे आणि प्रचंड मताधिक्यानं अमरबाबू विजयी झाले पाहिजे, आमचे शेखर शेंडेजी विजयी झाले पाहिजे, आमचे इतर जे लोकशाही आघाडीचे आपले आमदार आहेत, उमेदवार आहेत, ते विजयी झाले पाहिजे, असं आवाहन या निमित्तानं करतो आणि माझे 2 शब्द संपवतो.
समय की कमी को देखते हुए माननीय अमर बाबू काड़े साहब आपको 17 तारीख की गांधी चौक की सभा में संबोधित करेंगे, क्योंकि हमारे अतिथि सम्माननीय राहुल जी गांधी साहब को जल्द से जल्द यहां से निकलना है। मैं सिर्फ 2 मिनट में उनको एक इतिहास बताना चाहता हूं कि हमारी भूतपूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती जी इंदिरा जी गांधी यहां 1979-80 में आई थी, यहां एक गोलीबार हुआ था। तो पीछे बहुत से लोग जाम है, तो गोलीबार हुआ था और श्रीमती इंदिरा गांधी उस वक्त में 40 साल पहले आरवी आई थी और आरवी आने के बाद यहां से उनकी राजकारण में, उनकी राजनीति में एक नई दिशा मिली थी। आरवी के लोगों ने उनके लिए गोलियां खाई थी और पूरे हिंदुस्तान के अंदर में चर्चित यहाँ का गोलीकांड हुआ था। ये आरवी की जनता का Congress के प्रति प्रेम है। और माननीय अमर बाबू काड़े साहब ने यहाँ पे इसी जगह पर, इसी ग्राउंड पर स्वर्गीय भारत रत्न स्वर्गीय राजीव गांधी नाम का एक बेहतरीन स्टेडियम जो किसी मेट्रोपॉलिटन सिटी जैसा है, यहाँ बनाया है। शायद आते हुए श्री राहुल जी गांधी ने उसे देखे भी होंगे। तो मैं राहुल जी के लिए एक शेर कहना चाहता हूं और उन्हें यहां बुला रहा हूं कि खामोशी बेसबब नहीं होती, कि खामोशी बेसबब नहीं होती और जुबान चुप रहे तो बेअदब नहीं होती। श्रीमान राहुल जी गांधी साहब को मैं यहां बुला रहा हूं कि आप लोगों को संबोधित करें।
मल्लिकार्जुन खड़गे जी, बाला साहब थोराट जी, विजय वडेट्टीवार जी, प्रमोद जैन जी, मनोज चंदुरकर जी, चारुलता टोकस जी, हमारे कैंडिडेट्स अमर काले जी, शेखर शेल्डे जी, Congress पार्टी के वरिष्ठ नेता, प्यारे कार्यकर्ता, भाइयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहां बहुत बहुत स्वागत। हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था के बारे में आपको क्या लग रहा है? काम ठीक चल रहा है? मजा आ रहा है? यहां जो युवा आए हैं, आपको क्या लगता है, बेरोजगारी बढ़ी है, कम हुई है? बढ़ी है ना? इसका कारण है, जब हमारी सरकार थी, आपको याद होगा, हम मनरेगा योजना लाए थे, याद है? उसका लक्ष्य था कि गरीब से गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा डाला जाए। मोदी जी ने मजाक उड़ाया, बीजेपी के सब नेताओं ने मजाक उड़ाया, कहा Congress पार्टी पैसा जाया कर रही है। साल का 35,000 करोड़ रुपए लगता था।
जब हमने मनरेगा चालू किया, उसी के एकदम बाद हिंदुस्तान की इकोनॉमी तेजी से आगे बढ़ी। आपको याद होगा 2005, 6, 7, 8, 9, 10 तेजी से अर्थव्यवस्था आगे बढ़ी थी। नरेंद्र मोदी जी ने भाषण दिया लोकसभा में प्रधानमंत्री के बनने के बाद कि मनरेगा बेकार चीज है। मुझे अभी तक याद है, उन्होंने कहा अपमान किया गरीबों का, गड्ढे खुदवाए। दूसरी तरफ 2014 के एकदम बाद दुनिया के महान इकोनॉमिस्ट, सबसे टॉप इकोनॉमिस्ट मुझसे मिले और उन्होंने मुझे कहा कि राहुल जी बड़ी अजीब सी बात है। मैंने कहा क्या? कहते हैं हमने मनरेगा का विरोध किया था, हमें लगा था कि मनरेगा योजना ठीक नहीं थी, मगर जब हम आंकड़े देख रहे हैं बड़ी अजीब सी चीज दिख रही है। मैंने कहा क्या? कहते हैं कि जब मनरेगा ने हिंदुस्तान के गांव में गरीब लोगों के जेब में पैसा डाला, जब Congress पार्टी ने कर्जा माफी की 70,000 करोड़ रुपए किसानों के जेब में डाला था, तो उसका अर्थव्यवस्था पे बहुत अच्छा असर हुआ। मैंने कहा कैसे? उन्होंने कहा ये जो पैसा आपने डाला ये सिर्फ गरीबों के जेब में नहीं रहा, इनके घरों में नहीं रहा, हर गांव में हर किसान ने, हर मजदूर ने इस पैसे का प्रयोग किया और कुछ ना कुछ खरीदा। किसी ने टूथपेस्ट, टूथब्रश, साबुन, कपड़ा, जीन, टी शर्ट। जैसे ही इन लोगों ने माल खरीदना शुरू किया, फैक्ट्रियों ने माल बनाना शुरू किया। जैसे ही फैक्ट्रियों ने माल बनाना शुरू किया, रोजगार पैदा हुआ। जैसे रोजगार पैदा हुआ, युवाओं के जेब में पैसा आया, उन्होंने खरीदना शुरू किया और फैक्ट्रियां चली, अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ी। 2014 के बाद नरेंद्र मोदी जी आए और जो भी योजनाएं गरीबों के जेब में, गरीबों के घर में पैसा डालने की योजनाएं थी, उनको एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक बंद किया। मनरेगा को बंद किया, भोजन के अधिकार को कमजोर किया, आदिवासी बिल को कमजोर किया, जमीन अधिकरण बिल को कमजोर किया। और आपको याद है नोटबंदी की, और आपको झूठ बोला, काले धन के खिलाफ लड़ाई।
और आप सबको लाइन में खड़ा किया था, याद है आपको? भूल गए? याद है ना? अभी माताएं बहनें आप आई हैं, आप खड़ी थी ना लाइन में, याद है ना? आप सिर हिलानी है। अच्छा, आप एक बात बताइए, अगर काले धन की बात थी तो उस लाइन में आपको अंबानी अदानी क्यों नहीं दिखाई दिए? वो लाइन में खड़े थे क्या? कोई हिंदुस्तान का अरबपति खड़ा था लाइन में? विजय माल्या दिखा, ललित मोदी दिखा, नीरव मोदी दिखा? नहीं, क्योंकि काले धन की लड़ाई नहीं थी। लक्ष्य था कि आपके जेब में से पैसा निकालकर हिंदुस्तान के सबसे अमीर 15-20 लोगों के जेब में डालने का लक्ष्य था, और हुआ। नोटबंदी के एकदम बाद आपने देखा होगा, नीरव मोदी जाता है लंदन 35,000 करोड़ रुपए लेकर, मेहुल चौकसी उधर भागता है। उसके बाद नहीं रुके, गब्बर सिंह टैक्स। हमने उनसे कहा देखिए आप गब्बर सिंह टैक्स, जीएसटी ऐसे मत करिए, नुकसान हो जाएगा देश का। हम विपक्ष हैं, मगर आप हमारी बात समझ लीजिए, मान लीजिए, ये आप मत कीजिए। इसका आप पायलट प्रोजेक्ट चलाइए, आस्ते से करिए। कहते नहीं 12 बजे करेंगे। वो पटाखे फोड़े धूमधाम से, अनार चले, मोदी जी आए, 12 बजे रात को कर दिया। क्या हुआ? हिंदुस्तान के सब छोटे दुकानदार, मिडिल साइज बिजनेस, छोटे बिजनेस वाले, जो इस देश की रीढ़ की हड्डी हैं, उनका पूरा का पूरा पैसा निकालकर जो टैक्स के इंस्पेक्टर्स होते हैं, पुलिस वाले होते हैं, उनके जेब में डाल दिया। मैं कुछ दिन पहले गुजरात में था, जो हीरा का बिजनेस करते हैं वो मेरे पास आए, कहते हैं देखिए राहुल जी, नरेंद्र मोदी ने हमें मरवा दिया है, खत्म कर दिया है। मैंने कहा कैसे? कहते हैं राहुल जी पहले नोटबंदी की, फिर गब्बर सिंह टैक्स लागू कर दिया। हर महीने हम फॉर्म भरते हैं, कभी ये फॉर्म भरो, कभी वही फॉर्म भरो, और हर रोज कोई ना कोई इंस्पेक्टर, कोई ना कोई पुलिस वाला हमारे दरवाजे के सामने आके हमसे रिश्वत मांगता है। दिन भर हम उसको रिश्वत देते रहते हैं, हमारा पूरा बिजनेस खत्म हो गया, नष्ट हो गया, खत्म हो गया। गुजरात में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, आंध्रा, तेलंगाना, पूरे हिंदुस्तान में एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक छोटे जो बिजनेसमैन है, मिडिल साइज बिजनेसमैन है, सब खत्म हो गए। और जो युवा उन बिजनेसेस में काम करते थे, सब के सब बेरोजगार हो गए।
सीधी सी बात है, देखिए आप समझ जाएंगे। अर्थव्यवस्था को चलाना है तो गरीबों के हाथ में पैसा डालना पड़ेगा, सीधी सी बात है। जब तक किसानों के जेब में पैसा नहीं होगा, जब तक मजदूरों के जेब में पैसा नहीं होगा, जब तक युवाओं के जेब में पैसा नहीं होगा, अर्थव्यवस्था नहीं चल सकती, रोजगार नहीं पैदा हो सकता। और आप जानते हो अच्छी तरह, आप जानते हो यहां पे कोई ना कोई हर रोज कोई ना कोई किसान आत्महत्या करता है। मुझे अभी बताया गया एक किसान चाय के चर्चा पर नरेंद्र मोदी जी के साथ चाय पे चर्चा पे गया था, उसने आत्महत्या कर ली। बीजेपी का कार्यकर्ता बीजेपी की शर्ट पहने हुए उसने कहा आत्महत्या कर दी, किसान था। तो ना किसान को, ना छोटे दुकानदार को, ना युवा को रास्ता दिख रहा है। और हो क्या रहा है? नरेंद्र मोदी आपका ध्यान कभी कॉर्बेट पार्क ले जाते हैं, कभी चाइना के राष्ट्रपति की ओर ले जाते हैं, कभी टेक्सास में ट्रंप की ओर ले जाते हैं, कभी 370 की ओर ले जाते हैं, कभी कश्मीर की ओर ले जाते हैं। मगर जो आपके सामने समस्या है, सूखा, बेरोजगारी, किसान की समस्या, आत्महत्या, इसके बारे में नरेंद्र मोदी कुछ नहीं बोलते। कारण है, और मैं आज यहां आपको समझाने आया हूं, बताने आया हूं। ये देखिए लाउडस्पीकर है ना, जो मैं बोल रहा हूं वो उससे निकल रहा है ना। नरेंद्र मोदी जी अनिल अंबानी, अदानी, अंबानी, इन लोगों के लाउडस्पीकर हैं। जो वो चाहते हैं, जो वो चाहते हैं नरेंद्र मोदी उनके लिए करते हैं। नरेंद्र मोदी जी का काम, फडणवीस जी का काम आपका ध्यान कभी इधर से उधर, उधर से इधर ले जाने का है। मैं आपको उदाहरण देता हूं। कुछ ही दिन पहले नरेंद्र मोदी जी ने कॉर्पोरेट टैक्स माफ किया। हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोग अंबानी, अदानी, इनका कॉर्पोरेट टैक्स माफ किया। मैंने पहले शुरुआत में कहा था 35,000 करोड़ रुपए मनरेगा के साल के लगते हैं। 70,000 करोड़ रुपए Congress पार्टी ने किसानों का, पूरे किसानों का कर्जा माफ कर दिया था। एक दिन में नरेंद्र मोदी ने 1,25,000 करोड़ रुपए 15 लोगों का कर्जा माफ कर दिया, ऐसे सॉरी टैक्स माफ कर दिया। कहा लो चलो 1,25,000 रुपए, मैं अमेरिका जाना हूं, वहां पे ट्रंप से मिलूंगा, दुनिया की मीडिया देखेगी, चलो ये लो तुम लोग तोहफा लो, 15 लोगों को पकड़ा दिया।
किसानों का कर्जा माफ यहां नहीं किया, हमने मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, पंजाब, कर्नाटक में किया। इन्होंने आपसे झूठ बोला महाराष्ट्र में कर्जा माफ होगा, नहीं किया। मगर पिछले 5 सालों में नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के 15 सबसे अमीर लोगों का 5,50,000 करोड़ रुपया माफ किया है। और वहां नहीं रुकेंगे। हिंदुस्तान पेट्रोलियम, हिंदुस्तान के रेलवे स्टेशन, कोल माइंस, जो भी इनके हाथ है, एयर इंडिया, जो भी सरकारी कंपनी इनके हाथ आएगी, एक के बाद एक, एक के बाद एक, ये अदानी अंबानी को पकड़ाते जाएंगे। ये हमारे जो मित्र खड़े हैं यहां पे, इनकी गलती नहीं है, मैं इनके बारे में कहता हूं मगर इनकी गलती नहीं है, क्योंकि ये टेलीविजन स्टूडियो नहीं चलाते, ये मालिक नहीं है, ये सिर्फ कैमरा चलाते हैं, वो मालिक पीछे बैठे हैं। आपको कभी आपने टीवी पे देखा है, मतलब आर्टिकल 370 की बात होगी, पाकिस्तान की बात होगी, ट्रंप की बात होगी, चांद की बात होगी, कभी आपने टीवी में देखा है कि हिंदुस्तान में 40 साल से सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज है? कभी देखा आपने? यह देश के सामने सबसे बड़ी समस्या है, इससे बड़ी समस्या है ही नहीं। मगर एक टेलीविजन का स्टूडियो आपको नहीं दिखाएगा कि हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज है। अर्थव्यवस्था की धज्जियां उड़ गई, एक टेलीविजन स्टूडियो आपको नहीं दिखाएगा कि भैया अर्थव्यवस्था की धज्जियां उड़ गई, खत्म हो गया, डीमोनेटाइजेशन, गब्बर सिंह टैक्स ने बर्बाद कर दिया, एक नहीं दिखाया। पता है क्यों? क्योंकि जो छोटे बिजनेस चलाते हैं वो टेलीविजन उनका नहीं है, टेलीविजन अंबानी अदानी का है। और पूरा का पूरा लक्ष्य आपके ध्यान को इधर उधर, इधर से उधर, इधर से उधर तक घुमाने का है। और पैसा आपका चोरी किया जा रहा है। पैसा ना नरेंद्र मोदी का है, ना फडणवीस जी का है, पैसा महाराष्ट्र की जनता का है। माताओं बहनों, आपका पैसा है। और अभी देखना 6 महीने रुकना आप, अभी जो हालत है अर्थव्यवस्था की, आप देखना 6 महीने में क्या होता है। आज जो बेरोजगारी है उससे दुगनी हो जाएगी 6 महीने में, क्योंकि इनको ये बात, ये मानना ही नहीं चाहते कि जब तक आप पैसा गरीब व्यक्ति के जेब में नहीं डालोगे तब तक ये देश खड़ा नहीं हो सकता है। इसको बिजनेस वालों ने नहीं बनाया। ये मोदी जी जो कहते हैं कि भैया 70 साल कुछ नहीं हुआ, ये अंबानी अदानी ने देश नहीं बनाया। ये आपके माता पिता, उनका खून पसीने से देश बनाई है।
ये अपमान करते हैं नरेंद्र मोदी जी, आते हैं लाल किले पे खड़े होकर कहते हैं मेरे आने से पहले हाथी सो रहा था। आपके आने से पहले हाथी सो रहा था क्या? मतलब इस देश के लोगों ने कुछ नहीं किया, 70 साल ये लोग ऐसे ही बैठे रहे थे क्या? राष्ट्रपति, अमेरिका का राष्ट्रपति कहता है कि हिंदुस्तान ही अमेरिका का मुकाबला कर सकता है। क्या ये सब का सब काम एक दिन में हुआ क्या? नहीं, ये आप लोगों ने किया, आपके माता पिता, आपके दादा दादी ने किया है। अपना खून पसीना देकर छोटी दुकानों में, छोटी फैक्ट्रियों में मजदूरी करके। क्या ये जो इमारतें बनी है ये नरेंद्र मोदी ने बनाई क्या? ना, ये आप लोगों ने बनाई है। ये आपका खून पसीना है और आपसे ही आपका पूरा का पूरा पैसा छीना जा रहा है, लूटा जा रहा है। और फिर देश को बांटते हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाएंगे, एक जात को दूसरी जात से लड़ाएंगे, कहीं जाके उल्टी बात बोल के गुस्सा फैलाएंगे। और ये विचारधारा की लड़ाई इस देश का इतिहास है, हिस्ट्री है, पूरी दुनिया जानता है कि हिंदुस्तान के लोग एक होकर आगे बढ़ते हैं। तो ये आपको बांटना चाहते हैं और पूरा का पूरा पैसा आपका लेकर ये 5-10 लोगों को देना चाहते हैं। तो यहां Maharashtra में Congress पार्टी की विचारधारा आपके खून में है। आप एक दूसरा का आदर करते हो, आप एक दूसरे की मदद करते हो, आप एक साथ खड़े होते हो और पूरा देश जानता है कि Maharashtra देश को रास्ता दिखा सकता है। पूरे देश से लोग मुंबई आते हैं। मुंबई क्यों आते हैं? मुंबई इसलिए आते हैं क्योंकि जानते हैं कि देश का जो दिल है, देश की जो शक्ति है, वो Maharashtra में है। तो आप लोगों को रास्ता दिखाना है, पूरे देश को रास्ता दिखाना है कि हम बटेंगे नहीं और बीजेपी नरेंद्र मोदी हमारा बेवकूफ नहीं बना सकती।
पैसे की कोई कमी नहीं है इस देश में, पैसे की कोई कमी नहीं है। बस पूरा का पूरा पैसा 15-20 लोगों के हवाले किया जा रहा है। आप देखो ना, मनरेगा गया, भोजन का अधिकार गया, आरटीआई गया, जमीन अधिकरण बिल गया, आदिवासी बिल गया। जो भी गरीबों की मदद करने की योजनाएं थी, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक कटती हैं। कुछ दिन पहले निर्मला सीतारमन कहती हैं, देखिए जीएसटी है, कानून है, इसको तो हम बदल नहीं सकते। अच्छा, कानून है, आप बदल नहीं सकते, मगर मनरेगा कानून था उसको बदल सकते हो, भोजन का अधिकार कानून था उसको बदल सकते हो, किसानों की जमीन उनसे छीन सकते हो, जमीन अधिकरण बिल को बदल सकते हो, तो जीएसटी को क्यों नहीं बदल सकते? क्योंकि जीएसटी का पूरा का पूरा फायदा अंबानी अदानी को मिलता है। जो यहां छोटे दुकानदार बैठे हैं, छोटे बिजनेस वाले बैठे हैं, आप सुनिए, गहराई से सुनिए। ये जो आपकी दुकानें हैं ना, आपके जो छोटे छोटे बिजनेस हैं, जीएसटी का लक्ष्य इन दुकानों को, इन बिजनेसेस को मारने का है, खत्म करने का है। जीएसटी अमेजॉन जैसी कंपनी, अंबानी अदानी वाली कंपनी के लिए रास्ता खोल रही है। अब ये मत सोचिए कि जीएसटी से आपको फायदा होगा। जीएसटी आपको मारने का हथियार है, आपको मारने का हथियार है। और ये हथियार अंबानी अदानी का हथियार है। लाउड स्पीकर बोलते हैं, आपका ध्यान उधर उधर करते हैं, और फिर नोटबंदी, जीएसटी, टैक्स माफी, पूरा का पूरा फायदा उन 15 लोगों को मिलता है। ये आप महाराष्ट्र में मत होने दीजिए। एक साथ खड़े होकर इनको रोकेंगे। और मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, महाराष्ट्र में Congress पार्टी एनसीपी की सरकार आएगी तो गरीबों की सरकार होगी। डायरेक्ट सीधे आपके जेब में पैसा जाएगा। मुझे कुछ लेना देना है। मैंने भैया पिछले चुनाव में कह दिया था, लोकसभा में मैंने कह दिया था, न्याय योजना आएगी, हिंदुस्तान के हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा जाएगा। मैं इस बात को बिल्कुल समझता हूं कि देश को किसान, मजदूर, युवा खड़ा करते हैं, बनाते हैं, चलाते हैं, और सरकार का काम इन लोगों की मदद करने का है। उद्योगपतियों की जगह है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनकी कोई जगह नहीं है, जगह होनी चाहिए, मगर सबकी जगह होनी चाहिए। ये नहीं कि भैया आपने 15 लोग अदानी अदानी को सब कुछ पकड़ा दिया, जमीन दे दी, पानी दे दिया, बिजली दे दी, सब कुछ दे दिया और बाकी लोगों को परे कर दिया। ऐसा हिंदुस्तान नहीं चाहिए, हमें नहीं होने देंगे। तो ये मैं आपसे कहना चाहता था। आप दूर दूर से आए, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी, इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद दिल से। और जो माताएं आई हैं, बहनें आई हैं, आपको कष्ट हुआ, आप दूर से आई हैं, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।
धन्यवाद राहुल जी, एक ओजस्वी और तेजस्वी भाषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आरवी शहर, आरवी विधानसभा मतदाता क्षेत्र के सभी नागरिकों का, सभी जनता का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, आभार प्रकट करता हूं, आभार प्रकट करता हूं कि वो यहां आए और इतनी शांति के साथ में राहुल जी को सुना। आप सभी से मैं कहना चाहूं, rahul gandhi, rahul gandhi, वाह रे पंजा, वाह रे पंजा।